सबस्देश लेक्षर वह पढ़एंगे कि सिस्टम के तब होते हैं इस में यह एक एक करके इसमें देखते हैं सबस्क्राइब क्या होता है system basically we can define a system as a quantity of matter which is under consideration कोई भी system क्या होता है जो area under consideration होता है उसको हम system बोलते हैं जैसे हम किसी heat engine को पट रहा है heat engine एक क्या हो गया system हो गया thermal power plant को पट रहा है thermal power plant एक पुरा system हो गया जिसको भी हम consider करते हैं वो क्या कहलाता है system कहलाता है और यहां system से मतलब thermodynamic system का यहां पर जो भी जो भी बर्स यूज हुए किस context में यूज हुए system का मतलब thermodynamic system surrounding का मतलब thermodynamic surrounding बांटी का मतलब thermodynamic बांटी का मतलब thermodynamic बांटी को आगे देखते हैं तो किसी system को define करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा हमको 3 चीए specify करने पड़े है क्या quantity है इतना quantity है और उसकी property quantity में क्या हो सकता है mass हो सकता है volume हो सकता है property में क्या हो सकता है pressure हो सकता है temperature हो सकता है और energy इन सारी चीज़ों की जरुद पड़ेगी when we need to define our thermodynamic system इसके बाद हम देखते हैं surrounding system के अलाबा जो बाहर होता हो क्या होता है surrounding होता है लेकिन बाहर का मतलब यहां surrounding का मतलब यह है कि वो system का part नहों but it can influence the system surrounding का मतलब यह है that is not a part of the system whatever is outside of the system is called as surrounding which can influence the system जो के आपकी system को influence कर सकता हो तो जैसे for example boiler की हम बात करें कि लिए बॉयलर लिया तो boiler में क्या होगाoscow सब्सक्राइब कर सकते हैं और जहां से हम हीट सप्लाइब कर रहा है वो क्या हो जाएगा सराउंड हो जाएगी यह सराउंडिंग होता है करyu जो टेवाल होते हैं को आफसा और साइद ही सिस्टाल को सराउंडर में तो सिस्टम को सराउंडिंग सेबिट करती कि it could be real and it could be imaginary यह बास्तर बाउंडरी बहु सकती है जो कुछ लिकल हो सकती है और imaginary बहु सकती है अब आगे देखते हैं इसमें सिस्टम सराउंडिंग बाउंडरी जैसे हमने देखा इसको एक एक एक्जाम्पल के तुरू समझते हैं जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो यह सिस्टम है इसके अंदर माली कोई गैस या कुछ भी है लिकुड है यह सिस्टम कहलाएगा और य लिकुड को सिस्टम हो सकता है और उसके बाहर जो हो हो वह सकता है आप यहाँ पर देखेंगे तो तो जैसे हम देखते हैं इसको को एक और एकजाम्पल से समझाये है आप यहां पे देखेंगे तो यह Piston Sillender Regiment है इसमें अंदर जोगी वह gas है यह system consider कर लिए यह piston है यहां से आप ऊपर से इसको work supply कर रहा है तो यह gas है यह तो क्या होगा शिस्टम होगा आपका और इसके आपसेड जो भी है जो आप लिए दे रहे है वो इन गे में सराण्डें भीया है फिलिए उसको आपने को स्रावडिटी करने भी करते है में वह होते हैं तो इसमें तीन सिस्टम होते है एक open system होता है low system होता है और isolated system होता है open system क्या होता है जिसमें आपका energy or mass डोना system and surrounding के बीचे exchange हो सकते हों वो कहलाते है open system अब इसको example से समझते हैं यह तो simple definition हो गया system which could exchange energy and mass between system and surrounding is called as open system अब इसको example से समझते हैं जैसे बॉलर बॉलर आपका open system है अब यह बॉलर कैसे तरह से heat और वर्क को exchange करता है वो हम समयते हैं देखे बॉलर में क्या है हम heat supply कर रहे है ठीक है बॉलर में heat supply कर रहे हैं तो एनरजी का interaction हो गया है बाहर से हम heat supply कर रहे हैं तो surrounding से heat boiler के अंदर जा रहे हैं तो एक energy का interaction हो गया जूसरा mass की एदम बात करें बॉलर में क्या water आ रहा है और steam leave हो रहा है तो mass enter कर रहा है और mass leave कर रहा है तो यह क्या हो गया open system open system में क्या होता है energy mass दोनों का transfer होता है तो आप देखोगे boiler में क्या है heat surrounding से heat आ रही है और mass की एदम बात करें तो surrounding से mass आ रहा है liquid की form में mass आ रहा है gas में convert हो रहा है और surrounding में फिर leave कर रहा है तो यह इसका example हो गया इंजर्म का example हो सकता है इंजर्म क्या हो रहा है fuel आप देख रहा है तो fuel burn होगा वो chemical energy heat energy में change हो जाएगा और वो एक तरह से energy का interaction हो गया अब mass का interaction कैसे होगा आप उसके अंदर fuel continuously fuel और air की supply दे रहा है आ रहा है और वो exhaust से बाहर निकल रहा है तो यह mass का interaction हो रहा है तो यह open system का example हो गया है इसको हम control volume system भी बोलते है control volume system क्यों बोलते है क्योंकि इसमें जो volume होता है वो constant रहता है जैसे हम यह यह दो हम boiler की बात करना तो वोilet में जो volume है volume उसका किसके बरावर होगा जो boiler की shell का volume होगा उतने volume के अंदर हम इसार रहेगा इसी तरह engine में भी होता है इसके अलावा दूसरा है close system, close system क्या होता है जैसे open system में energy mask donor का transaction होता है system और surrounding बीच में close system में सिर्फ energy का transaction होता है between system and surrounding और mask का transaction नहीं होता है अब इसका example देखते हैं जैसे refrigerator है तो refrigerator में क्या है आप compressor को power दे रहे है तो energy का transaction तो हो रहा है लेकिन refrigerator में कोई सामा रखा हुआ है वो automatic बाहर से अंदर या अंदर से बाहर नहीं जा रहा है इसका मतलब क्या हुआ energy का transaction तो continuous भी हो रहा है surrounding to system energy आ रही है लेकिन mask का transaction नहीं हो रहा है मास का transaction नहीं होने का मतलब है यह बाहर से ना तो कोई mask refrigerate के अंदर आ रहा है ना अंदर से कोई mask बाहर आ रहा है इसको आप उससे मत consider किये कि सामन हम रख रहा है और सामन निकालता है वो अलग चीज हो गया जैसे माली fridge में कोई सामन नहीं रखा है आपने चालू कर रहा है तो क्या होगा एनजी के transaction हो रहा है लेकिन fridge में कुछ अंदर नहीं जा रहा है और कुछ fridge में बाहर प्रिश से अंदर से बाहर नहीं आ रहा है कोई mask का transaction नहीं हो रहा है इससी तरह दूसरे example battery हो सकता है बेटरी को चार्ज करते हैं और चार्ज करने के बाद वो बेटरी क्या करते है तो बैटरी में लगातर आपको एनर्जी का ट्रणेक्षिन हो रहा है इनोड पावर दे रहा है तो जो तो थोड़ा-बात लौसेश होते हैं उस सबस्क्राइब कर सकते हैं यह कर दो इसको हम कंट्रोल मास कंट्रोल स्टम कि कि एनरजी और मास डॉनार का फ्रांगिक्स नहीं होता है ना energy system से surrounding में जा सकती है, न mass surrounding से system में आ सकता है, ना system से surrounding में जा सकता है. तो isolated system को example क्या है universe, आपको पूरा universe में जो अंदर पूरा activity चल रही है, वो क्या हो रहा है, यहां से बहार जा रहा है, और मतलने जो भी हो रहा है, तो पूरे यूनिवर्स का जो मास है और जो एनरजी हो क्या है तो उसको आप आइसुलेटर सिस्टम का एक्जाम्पल कर सकते हैं कि उसमें क्या है इंसुलेशन लगा हुआ है जो क्या करता है गीड के ट्रांसपर को अबट करता है और आपने उसको क्लोस कर रखा है तो मास भी कॉंस्टेंट होगा लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि जैसे से टाइम पास होता है तो उसके अंदर टेंपरेचर होता है ठीका वो दीजरे कम हो जाता है तो वह परफेक्टली एक आइसुलेटर सिस्टम को एक्जाम्पल नहीं ह लाइको है पाईय के अएक लीवरियम कि गलेशम कृष्ट्स क्या होता है इस्टब में आना चाहता है अब क्या मतलब होता है सब से कपल या नेंट बॉम्मेंट क्या होगा जीरो होगा और कोई भी सिस्टम के आपने हमें से एक्लियूम अटाइंड करना चाहता है यह तो इस पर कोई फोर्स लग भी रहा होगा तो अब इंटरनली इस तरह से एड़्जस्ट करेगा कि वह एक्लियूम में आ जाए ठीक है एप किलियूम क्यों कर नहीं करता है जब यो कोई टेकशन नहीं हो हरही हो तो वू आ मिकर सैंत गरों किलरों करेंगे लौन इसी तरह से आफ देखेंगे नहीं होता है जब कि ट्रांसपर किसकी वेश होता है तो वह कहलाता है थर्मल क्लियर गृण कब तक जब तक दोनों का टैम्टियर बरावन हो यह एक स्टेट कहलाती है थर्मल अप्लियरम में तब कहलाएगा जब हो mechanical equilibrium में भी हो chemical equilibrium में भी हो और thermal equilibrium you know equilibrium में भी हो satisfy करना है then that system can be considered in a state of thermodynamic equilibrium so this is it thank you for watching please do subscribe and put questions in the comment section